हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Gyaan plus पर। UP triple S C P E T, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि UP triple S C P E T के लिए आठ सेटों में तैयार किए गए हैं प्रश्न पत्र। तो कुल मिला के आठ सेट होंगे, ए से लेके आपका कुल मिला के एच तक होगा पूरा चार सेट। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के अध्यक्ष प्रवीण कुमार ने साफ किया है कि प्रारंभिक अर्हता परीक्षा के प्रश्न पत्र पूरी तरह से सुरक्षित हैं। पीईटी के लिए आठ सेटों में प्रश्न पत्र तैयार कराए गए हैं और इस जिले के कोषागारों में सुरक्षित रखा गया है। अंबेडकर नगर में किसी तरह का कोई प्रश्न पत्र लीक नहीं हुआ है, इसलिए अभ्यर्थी किसी भी अफवाह में न आए। तैयारियां पूरी तैयारियों के साथ पेपर कराया जाएगा। उन्होंने बताया कि 24 अगस्त को दो पालियों में पीईटी 75 जिलों में बाईस सौ चौवन केंद्रों पर आयोजित होगी। इसमें बीस लाख तिहत्तर हज़ार नौ सौ तीन अभ्यर्थी परीक्षा में शामिल होंगे। गड़बड़ी रोकने के लिए सत्तर हज़ार से अधिक सीसीटीवी कैमरे से लाइव नज़र रखी जाएगी। सभी केंद्रों के परीक्षा कक्षों, प्रमुख मुख्य प्रवेश द्वार, प्रधाना कक्ष में बने कंट्रोल रूम व अन्य संवेदनशील स्थानों पर कैमरे लगाए जा रहे हैं। परीक्षा से जुड़ी हर गतिविधि को सीसीटीवी कैमरे से रिकॉर्ड किया जाएगा। आयोग कार्यालय में स्थित कंट्रोल रूम से इसे लाइव देखा जा सकेगा। किसी भी परीक्षा के लिए पहली बार ऐसी जो है व्यवस्था बनाई जा रही है कि सीधे सेंटर से लाइव देखा जा सकता है आयोग के मुख्यालय में, आयोग में लखनऊ में। उन्होंने बताया कि पीईटी में शामिल होने वाले समूह ग के पच्चीस हज़ार से अधिक पदों पर होने वाली भर्ती में शामिल होने के लिए अभ्यर्थी पात्र होंगे। महिलाओं व दिव्यांगों को उसी जिले में सुविधा दी गई है। पुरुष अभ्यर्थियों को उसी मंडल के समीप के जिलों को आवंटित किया गया है। तो कुल मिला के ये रही आपके लिए सूचना। 24 तारीख को जो है आपकी परीक्षा है। कल तक सभी प्रेक्षक अपने अपने ज़िलों में पहुंच जाएंगे और कुल मिला के आपकी पूरी तैयारी आयोग की तरफ से कर ली गई है। आप लोग भी अपनी तैयारी उम्मीद है पूरी कर चुके होंगे। अच्छे से पेपर दीजिएगा, दो तीन बातों का ध्यान में रखिएगा। किन किन बातों को आपको ध्यान में रखना है हम आपको बता दें। सबसे पहले आपको जो सबसे महत्वपूर्ण बातें हैं कि निगेटिव मार्किंग नहीं करनी है। यदि आप 60 क्वेश्चन तक अगर पेपर जो है इजी है तो 60 क्वेश्चन तक आप पहुंच जा रहे हैं तो उसके ज़्यादा आपके करने की लालच में ना पड़ें। निगेटिविटी को ध्यान रखें, नहीं तो नुकसान हो सकता है। क्योंकि हमने देखा है बहुत से अभ्यर्थी बेचारे उनका हो तो जाता है सत्तर, लेकिन निगेटिव में कुल मिला के निगेटिव होने के बाद उनका बासठ, तिरसठ, चौंसठ तक पहुँच जाते हैं। तो इसलिए अपने पाँच छः नंबर को वेस्ट ना करें, एक एक नंबर महत्वपूर्ण है। और दूसरी चीज़ है, दूसरों के बहकावे में ना आए। बहकावे का मतलब कुछ लोग पागल बनाने के लिए बैठे रहते हैं, यानी कि खुद को तो कुछ करना नहीं है, आपको भी डिस्टर्ब करेंगे कि कटाव ज़्यादा जाएगी ज़्यादा जाएगी, कुछ नहीं होगा, आप निश्चिंत रहिए। साठ के आसपास आप करने की कोशिश करिए, यदि इजी प्रश्न पत्र है, कठिन है तो उससे कम ही होगा। सभी लोग का अभी तक मैंने बहुत से अभ्यर्थियों को देखा है, किसी के भी ये कहिए कि सत्तर से प्लस वाले बहुत कम अभ्यर्थी हैं। आप भी कंपटीशन में हैं, सत्तर से प्लस जाने की बहुत कम उम्मीद है, यानी कि बहुत इजी पेपर आ गया तो भी सत्तर तो कटाफ किसी भी हालत में नहीं जाएगी। तो इन चीज़ों का ध्यान रखिए, अपने admit card, sanitizer, mask, ID, photo, photocopy, ID की फ़ोटोकॉपी, इन सब चीज़ों को अपने पास रख लीजिए। घड़ी तथा बेल्ट से बचिए, यदि आप ले जाइएगा तो बैग में अपने डाल दीजिएगा। इन सभी चीज़ों से आपको बचना है और ध्यान रखना है कि एक बार फिर से मैं बोल दूं कि निगेटिव मार्किंग नहीं है, नहीं करनी है आपको। निगेटिव मार्किंग एक बटे चार है। हम आपको बता दें कि पीईटी का कट ऑफ, अंतिम कट ऑफ किसी भी हालत में आप नोट कर लीजिए, साठ के ऊपर नहीं जाएगी। तो साठ नंबर आपको किसी तरह से पाना है, इतना ध्यान रखना है। इससे अधिक कटाव नहीं जाएगी, इससे कम रह सकती है। तो किसी भी कैटेगरी में हो आप, साठ नंबर आप कम से कम ला लीजिएगा तो आप निश्चिंत रहिएगा मुख्य परीक्षाओं में बैठने के लिए। यही कट ऑफ होगी, यदि इजी पेपर आया तो साठ ही ऑफिशियल कट ऑफ होगी। इसकी सूचना आपको जल्दी वेबसाइट के माध्यम से दे दी जाएगी। तो ये रही अपडेट आप सभी के लिए। आप सभी को शुभकामनाएं परीक्षा की, ऑल the best और अच्छे से पेपर दीजिएगा। धन्यवाद।